हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है नई अपडेट्स और लेटेस्ट जानकारी के साथ वी डबल आई सी में। मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और जो नए व्यूअर्स हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत सारी लेटेस्ट अपडेट्स आ रही हैं, कई सारे एग्जाम से संबंधित, शिक्षा विभाग से संबंधित, नियुक्तियों से संबंधित। और दोस्तों शेयर करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और विशेष रूप से चूंकि इसमें आदिम जाति कल्याण विभाग के विद्यालयों और शिक्षकों की कमी के बारे में चर्चा की गई है, साथ ही साथ एक छोटी सी वीडियो क्लिप भी है जिसमें कि ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के बारे में बात की है और यशपाल सिंह सिसोदिया जो कि एमएलए हैं, उन्होंने शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार जी का ध्यान इस तरफ आकर्षित करते हुए कि विद्यालयों में जो कि मध्य प्रदेश के पूरे स्कूल आते हैं जिसके अंतर्गत डीपीआई भी शामिल है और साथ ही साथ आदिम जाति कल्याण विभाग भी शामिल है, जहां पर विद्यालयों में शिक्षकों की कमी के बारे में ध्यान आकर्षित किया गया है, बताया गया है और उनसे प्रश्न पूछा गया है कि इतने सालों में भी शिक्षकों की कमी को पूरा क्यों नहीं किया गया। तो दोस्तों इसके जवाब में इंदर सिंह परमार जी ने जो आंसर दिया है वह डायरेक्ट भर्ती को प्रभावित करता है। तो दोस्तों निश्चित रूप से उन्होंने बताया है कि पंद्रह सौ उनतीस स्कूल शिक्षक विहीन है और साथ ही साथ कितने पदों पर भर्ती होगी इसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी है। तो आइए दोस्तों इसके बारे में थोड़ी सी हम डिटेल में चर्चा कर लेते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार का बड़ा बयान सामने आया है। परमार जी ने कहा है कि मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की प्रक्रिया दोबारा शुरू हो रही है। एक अप्रैल के दस्तावेजों का सत्यापन किया जाएगा। शिक्षक भर्ती में पिछड़े वर्ग को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। वहीं उन्होंने कहा कि जहां-जहां स्कूल शिक्षक विहीन है वहां भी भर्ती करने का प्रयास किया जाएगा। तो दोस्तों ये असल में प्रश्न पूछा गया था यशपाल सिंह सिसोदिया के द्वारा। दरअसल मंगलवार को मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र दो हज़ार इक्कीस के दौरान जो भाजपा विधायक हैं यशपाल सिंह सिसोदिया के द्वारा ध्यानाकर्षण में स्कूलों में शिक्षकों की कमी पर एक सवाल लगाया गया था। दोस्तों उसके जवाब में उन्होंने कहा है कि प्रदेश के अलीराजपुर में दो सौ छप्पन, झाबुआ में दो सौ आठ, बड़वानी में चार सौ अट्ठाईस, सिंगरौली में एक सौ अट्ठाईस, सीधी एक सौ बाईस, मंडला दो सौ सैंतीस एवं धार में दो सौ आठ समेत करीब पंद्रह सौ सत्तासी स्कूलों में शिक्षकों की कमी है। पिछले कई सालों में भर्तियां नहीं होने और पिछली कांग्रेस की कमलनाथ सरकार की स्थानांतरण नीति के कारण मध्य प्रदेश में कई स्कूलों में शिक्षक नहीं हैं। दोस्तों उन्होंने ये भी कहा कि मैं पूरे सदन को विश्वास दिला रहा हूं कि जल्द ही सभी स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। इसके लिए सरकार और विभाग लगातार प्रयास कर रहा है। वर्तमान में स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत सत्रह हजार उच्च माध्यमिक शिक्षकों के पद, पाँच हजार छह सौ सत्तर माध्यमिक शिक्षकों के पद और आदिम जाति कल्याण विभाग के अंतर्गत उच्च माध्यमिक शिक्षकों के 2220 एवं माध्यमिक शिक्षकों के 5704 पदों पर भर्ती करने जा रहे हैं। दोस्तों, महत्वपूर्ण पॉइंट है कि भर्ती करने की बात उन्होंने कह दी है तो निश्चित रूप से रोस्टर तो आएगा। शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में पिछड़े वर्ग के लिए दोस्तों आरक्षण की बात भी उन्होंने कही है, तो जैसा कि मैंने इसके पहले वीडियो में भी बताया था प्रूफ के साथ में, और उन्होंने भी कह दिया है कि 27 प्रतिशत आरक्षण ही रखा जाएगा। फिर कोर्ट का जो भी निर्णय रहे वो तो बात की बात है, पर फिलहाल जो है भर्ती 27 प्रतिशत पर ही कर दी जाएगी। तो दोस्तों आइए अब जान लेते हैं उस वीडियो क्लिप के बारे में जिसमें कि इसमें डिटेल में थोड़ी सी चर्चा की गई है। तो छोटी सी क्लिप है, देख लें आप लोग।
जिस पर जवाब देते हुए स्कूल शिक्षा मंत्री ने बताया कि अलीराजपुर में दो सौ छप्पन, झाबुआ में 208, बड़वानी में 428, सीधी में 122, मंडला में दो धार में 208 शालाएँ शिक्षक विहीन है। मंत्री इंदर सिंह परमार ने जवाब के साथ ही पूर्व की कमलनाथ सरकार की तबादला नीति को इसका जिम्मेदार बताया। आरोप लगाया गया कि प्रदेश के स्कूलों की ये स्थिति तत्कालीन कमलनाथ सरकार की तबादला नीति की वजह से हुई। इस पूरे मामले में सियासत शुरू हो गई है। पूर्व मंत्री पीसी शर्मा ने स्कूल शिक्षा मंत्री पर सही जानकारी नहीं देने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार के समय नहीं बल्कि बीजेपी सरकार में स्कूल शिक्षक विहीन हुए हैं।
दोस्तों जब सिसोदिया जी के द्वारा ये प्रश्न इंदर सिंह परमार से पूछ लिया गया तो उन्होंने इसका पूरा का पूरा आरोप लगा दिया कांग्रेस पर। तो दोस्तों कांग्रेस भी चुप बैठने वाली नहीं, उनके भी प्रवक्ता पीसी शर्मा जी आए और उन्होंने भी अपनी सफाई देते हुए कहा कि आदिवासी विद्यालयों में जो कंडीशन आज की है वह कंडीशन भाजपा की ही then है। तो दोस्तों यहाँ पर इंप्लीमेंट की बात तो नहीं की जा रही, शिक्षकों की भर्ती की बात तो नहीं की जा रही, रोस्टर की बात तो नहीं की जा रही, बल्कि आपस में कांग्रेस और बीजेपी एक दूसरे के ऊपर आरोप और प्रत्यारोप लगा रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर छींटाकशी कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों आइए वो वीडियो क्लिप भी मैं बता देता हूं कि किस प्रकार से दोनों आपस में भिड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ना कि विद्यार्थियों के, शिक्षकों के भविष्य की बात करते हुए।
आदिवासी अंचल में वैक्यूम हो गया और कई शिक्षक आने के कारण से विद्यार्थी शिक्षक विहीन हो गए। इसको लेकर के मेरा ध्यानाकर्षण था और उसमें जानकारी मिली कि पैंतीस हजार शिक्षकों के ट्रांसफर पंद्रह महीने में औसतन ढाई हजार शिक्षक प्रति माह हुए हैं। कांग्रेस आदिवासियों की बात करती है, आदिवासी क्षेत्रों से ही शिक्षकों की इस प्रकार से चला जाना वास्तव में आदिवासी छात्रों के साथ अन्याय और अत्याचार।
उनको जवाब इस बात का देना चाहिए कि आदिवासी और एससी के उनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रही है पिछले छह महीने से, इसकी जवाब देना चाहिए। उनको क्यों नहीं मिल रही स्कॉलरशिप, जो एंटाइटल्ड हैं उसकी बात कर नहीं रहे हैं वो। और चौंतीस हजार शिक्षकों के पूरे वो हो गए हैं, इंटरव्यू टेस्ट सब हो चुका है, लेकिन इसके ऑर्डर नहीं निकाल रही है सरकार, शिक्षा विभाग नहीं निकाल रही। आदिवासियों का विकास का जितना काम कमलनाथ जी सरकार ने किया है उतना कोई नहीं कर सकता।
तो दोस्तों, ये कंडीशन है कि अखाड़ा बना हुआ है विधानसभा भवन बीजेपी और कांग्रेस के युद्ध का, महाभारत का। दोस्तों, इनकी महाभारत का परिणाम कुछ भी निकले, लेकिन हमें तो रोस्टर से मतलब है कि जल्द से जल्द आदिम जाति कल्याण विभाग पदों की संख्या डिस्क्लोज करे, रोस्टर जारी करे और जल्दी से अपनी भर्ती प्रोसेस भी प्रारंभ करे, जिससे कि जुलाई में ही इनके डीपीआई के साथ में ही सर्विस मिल जाए सभी लोगों को जो कि तीन साल से इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।